हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devyam IAS टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है आज 20 अक्टूबर 2022 और हम बात कर रहे हैं The Hindu के डेली एडिटोरियल एनालिसिस को आसान भाषा में समझने की। इसका फ्री pdf और दूसरे वैल्यू एडेड मटेरियल आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे क्वालिटी कंटेंट हम आप तक लाते रहें। आज The Hindu के दो एडिटोरियल आर्टिकल को डिस्कस किया जाएगा। आज का जो पहला आर्टिकल है वो रहेगा मर्डर मोस्ट फाउल और दूसरे आर्टिकल में हम बात करेंगे Turkish foreign policy the East West divide. One by one दोनों ही एडिटोरियल आर्टिकल के क्रक्स को सरल भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। आज का जो पहला आर्टिकल है वो है मर्डर्स मोस्ट फाउल, हत्याएं सबसे ज्यादा बेईमानी से। Kashmiri Pandits are deliberate targets for radicals to further their agenda. अपने एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए कट्टरपंथियों द्वारा कश्मीरी पंडितों को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले इस बात को क्लियर कर देता हूं, जो भी हिंदी अनुवाद है उसके लिए गूगल ट्रांसलेशन का इस्तेमाल किया गया है। समय शब्दार्थ और भावार्थ की भिन्नता को कमेंट बॉक्स में जरूर इंगित कीजिएगा। आर्टिकल में बात हो रही है कश्मीर घाटी में जो कश्मीरी पंडित हैं उन पर कट्टरपंथियों द्वारा जो भी टारगेट किलिंग की जा रही है उसके इर्द गिर्द। अभी रिसेंटली शोपियां डिस्ट्रिक्ट में एक किसान की हत्या कर दी जाती है कट्टरपंथी द्वारा। बेसिकली साल की शुरुआत से अभी तक की बात करें तो तकरीबन छः पंडितों को मार दिया जाता है और एक तरीके से डर का माहौल फैलाने के लिए कई परिवार वापस घाटी को छोड़कर दूसरे स्थानों पर चले गए हैं। और एक तरीके से ऐसा भी लगता है कि जो ये टारगेट किलिंग हो रही है वो जो भी अलगाववादी कट्टरपंथी तत्व हैं उनका भी एक फ्रस्ट्रेशन के तरीके से निकल रहा है, क्योंकि जो ऐसा वो चाह रहे थे वैसा नहीं हो पा रहा है, इसलिए वापस डर को एक हथियार बनाकर वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे कि जो आम नागरिक है वो डर के साए तले रहे और घाटी को छोड़ने पर मजबूर हो जाए। अब आगे आर्टिकल में ये भी बात कही जा रही है कि जो कट्टरपंथी उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि जो हत्याएं की जा रही हैं ये धारा 370 जो घाटी से हटाया गया उसके ही एक रिस्पॉन्स के तौर पे ये किया जा रहा है। और इनका टारगेट कौन बन रहा है? इनका टारगेट बन रहे हैं आम बेबस नागरिक जो बाहर से काम करने आए होते हैं, मजदूर, किसान, सरकारी जो ऑफिसर्स होते हैं, ये लोग।
जिस तरीके का माहौल नब्बे के दशक में घाटी में था, डर का, वैसा फिर से उसी माहौल की तरफ घाटी बढ़ती हुई दिख रही है। अब ऐसे में ये भी ज़रूरी है कि जो भी दोषी हैं उन पर त्वरित और सख्त कार्रवाई की जाए और सबसे ज़्यादा आवश्यक इस बात की है कि जो कट्टरपंथी अलगाववादी तत्व हैं उनको मुख्य धारा से अलग कैसे किया जाए, इस पर ध्यान देना होगा। दूसरी तरफ जो ये टारगेट किलिंग हो रही है, अटैक हो रहे हैं, ये सरकार की जो विफलता है उसको भी आईना दिखा रहा है। जिस तरीके से घाटी में लगातार जब से धारा 370 हटी है उसके बाद से इस तरीके की घटनाएं और ज़्यादा होने लग गई हैं, उसमें कहीं ना कहीं जो सुरक्षा व्यवस्था है उस पर भी सवालिया निशान खड़े हो जाते हैं। और ये भी सवाल लोगों के मन में आ रहा है कि धारा 370 हटने के बाद से जिस तरीके से सरकार वहाँ पर कार्य कर रही है, क्या वाकई में ग्राउंड लेवल पे सुखद परिणाम देखने को मिल रहा है? हालांकि अभी कुछ भी कहना बहुत जल्दबाजी होगा, पर एक बात तो कहना निश्चित है कि धार्मिक तौर पर जो पोलराइजेशन होता है वो और ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। एक मुख्य कारण ये भी है कि जो सरकार जम्मू कश्मीर में बनी है वो थोपी हुई सरकार है, जनता द्वारा चुनी हुई नहीं है। ऐसे में जो सरकार है उसकी वैलिडिटी अभी जनता के मन में नहीं आ पाई है और ये एक बहुत बड़ा कारण बन रहा है जिस तरीके से भारत का ताज कहे जाने वाले कश्मीर घाटी में लगातार जो विनाश के तत्व हैं वो सर उठाते हुए नजर आ रहे हैं। मासूम लोगों को टारगेट किया जा रहा है, उनकी हत्याएं किया जा रहा है और डर के माहौल को और आगे बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। अगले आर्टिकल में बात होगी Turkish foreign policy the east west divide, तुर्की की विदेश नीति पूर्व पश्चिम विभाजन। Politics, geopolitics and Ottoman glory are what are shaping the Erdogan driven Turkish foreign policy outlook. राजनीति, भू राजनीति और तुर्क महिमा एर्दोआन द्वारा संचालित तुर्की विदेश नीति आउटलुक को आकार दे रहे हैं।
आर्टिकल में बात हो रही है Turkish foreign policy, जो कि राष्ट्रपति एर्दोगान के नेतृत्व में आगे बढ़ाई जा रही है। पूरा जो आर्टिकल है उसी पर आधारित है। इसमें बात हो रही जिस तरीके से अभी रशिया यूक्रेन युद्ध के बाद से एक पूरब और पश्चिम का डिवाइड देखने को मिल रहा है, और ऐसे में जब क्षेत्रीय डिप्लोमेसी की बात कही जा रही तो जो तुर्की है वो राजनीति का केंद्र बनता जा रहा है। और ऐसे में तुर्की एक तरफ सऊदी अरेबिया, मिस्र, यूएई के साथ अपने संबंध को बढ़ा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रपति recep tayyip erdogan के नेतृत्व में हाल ही में अभी इजराइल के प्रधानमंत्री यासिर लपिद जी से भी मुलाकात होती है और तुर्की द्वारा अपने संबंध को और घनिष्ठ करने का प्रयास किया जाता है। एक आश्चर्य करने वाला मोड़ तब आता है जब एर्दोगान साहब सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद इनके साथ भी आगे बात करने को इनकी तत्परता नजर आती है। और ऐसे में एर्दोगान साहब ये बात कहते हैं कि जब राजनीति की बात आती है तो कोई भी परमानेंट शत्रु नहीं होता है, किसी भी से भी जो परमानेंट है वो नाराज़गी नहीं होती है। अब चूंकि टर्की जो है वो नाटो का मेंबर भी है और ऐसे में जब स्वीडन को नाटो की मेंबरशिप देने की बात आती है तो जो तुर्की है वो काफ़ी सख्त रवैया अपनाता है। इसके अलावा जब कुर्दिश नेताओं की बात आती है तब भी जो टर्की है वो काफ़ी ज़्यादा कड़ी प्रतिक्रिया देता है, उनको आतंकवादी घोषित करना चाहता है। और साथ-साथ में अन्य एक नाटो देश ग्रीस, इसके साथ तुर्की के संबंध काफ़ी ज़्यादा खराब दिखते हैं। अब जिस तरीके से ग्रीस और यूएस के संबंध मजबूत हो रहे हैं, उससे भी जो तुर्की है उसकी भवें खिंच रही हैं। अब इसके अलावा जब साइप्रस और ईस्ट मेडिटेरियन की बात आती है, जहां पर विशेष तौर पर जब साइप्रस की बात करते हैं तो वहां पर भी तुर्की और जो ग्रीस है उसके विवाद और ज़्यादा दोनों के मध्य में गहराता दिखता है, जहाँ पर जो साइप्रस आइलैंड है उसको दो भागों में डिवाइड करने का बात होती है। और अभी हाल में जैसे ही अमेरिकन जो सैंक्शन था वो हटता है और तुरंत ही तुर्की द्वारा चालीस हज़ार जो सैनिक वहाँ पर मौजूद है उनसे ज़्यादा और सैनिक को पहुँचाने की बात कही जाती है, जिससे कि जो आइलैंड है उसको दो हिस्सों में बांटा जा सके, नॉर्थ और साउथ में। एक तरफ जो तुर्की बैक कर रहा है साइप्रस आइलैंड को, जहाँ पर मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, दूसरी तरफ ग्रीस बैक कर रहा है सदर्न पार्ट को, जहाँ पर क्रिश्चियन आबादी ज़्यादा है। और मामला काफ़ी गंभीर भी दिखता है क्योंकि दोनों ही नाटो कंट्री हैं। ऐसे में सबसे बड़ा, चूँकि नाटो का ऐसा संविधान भी है कि एक नाटो कंट्री पर अगर अटैक होगा तो उस पर जो अन्य नाटो देश हैं सब लोग खुद पर वो अटैक मानेंगे और जो अटैक करेगा उस पर सब मिलकर अटैक करेंगे। क्योंकि दोनों ही नाटो मेंबर हैं, ऐसे में अगर युद्ध की संभावना होती है तो जो भी सबसे पहला वार करेगा वो परेशानी में पड़ेगा। और इसी डर से दोनों ही देश ग्रीस और तुर्की डायरेक्ट कभी कॉन्फ्लिक्ट में नहीं पड़ रहे हैं। इसके अलावा ग्रीस को और ज़्यादा उकसाने के लिए तुर्की द्वारा लीबिया के साथ में हाइड्रोकार्बन समझौता कर लिया जाता है। और आगे बात हो रही है आर्टिकल में कि तुर्की एकमात्र ऐसा नाटो मेंबर है जो वर्तमान में रूस और यूक्रेन दोनों के ही साथ मध्यस्थता करने की स्थिति रखता है और इस मध्यस्थता में तुर्की को सफलता भी मिलती है, जिस समय युद्ध के दौरान जब पूरा विश्व खाद्यान्न संकट की चपेट में आ रहा है, तो ऐसे में जो एक यूक्रेन से ग्रेन शिप होते हैं उनको सेफ पैसेज देने की बात होती है, तब वो तुर्की ही रहता है, टर्की ही रहता है, जिसके द्वारा मध्यस्थता मेडिटेशन मेडिटेशन किया जाता है दोनों ही कंट्री रशिया यूक्रेन के बीच में, और ये सेफ पैसेज प्रोवाइड हो जाता है। इवन ऑलरेडी इससे जो ग्रेन शिपमेंट है वो जा चुकी भी है, इसकी कई खेप निकल चुकी है वहाँ से। आगे बात हो रही है जिस तरीके से रशिया और तुर्की के संबंध हैं वो लगातार घनिष्ठ हो रहे हैं, किंतु ऐसा नहीं है कि दोनों देशों के बीच में कोई भी मतभेद नहीं है। कई मुद्दों पर मतभेद सामने नजर आते हैं, चाहे वो अर्मेनिया का मुद्दा हो सीरिया का मुद्दा हो, लीबिया का मुद्दा हो, पूर्वी मेडिटेरियन का मुद्दा हो, किंतु बावजूद मतभेदों के दोनों ही देश रूस और तुर्की अपने संबंधों को और ज़्यादा मजबूत करते जा रहे हैं। और इसका सीधा साक्ष्य ये भी देखने को मिलता है, लगातार जो रशियन इन्वेस्टमेंट है तुर्की में वो बढ़ रहा है और इसके अलावा तुर्की द्वारा भी रशिया का जो, रशिया में जो एक्सपोर्ट किया जाता है वो एक साल में ह्यूज जंप लगाता है। इसके अलावा रशिया द्वारा तुर्की में भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट हो रहा है और रशियन एनर्जी का एक मेजर इंपोर्टर बनके तुर्की उभर रहा है। इसके बाद ये भी बात हो रही है, चूंकि जो टर्की है वो एक नाटो सदस्य है, बावजूद इसके टर्की द्वारा एससीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसकी भी सदस्यता तुर्की ग्रहण करना चाहता है। और चूंकि जो वेस्टर्न कंट्री है वो एससीओ एससीओ चूंकि चाइना द्वारा बैकिंग है, तो ऐसे में उनका ये मानना है जो पश्चिमी देश हैं कि तुर्की यदि एससीओ की सदस्यता की तरफ आगे बढ़ेगा तो जो पश्चिमी हित होते हैं उसके खिलाफ जाएगा। तब तुर्की का ये कहना है एर्दोगान साहब का विशेष तौर पर कि आप सभी लोग खुद को एक क्षेत्रीय ताकत के रूप में देख रहे हैं और वैसे ही राजनीति कर रहे हैं, बल्कि और इसके बिल्कुल इतर तुर्की एक वैश्विक ताकत के रूप में खुद को देखता है और वैश्विक स्तर पर वो अपनी राजनीति कर रहा है और जो भी तुर्की के हित में होगा वैसे कदम उठाए जाएंगे। खैर, एससीओ की सदस्यता तुर्की लेता है नहीं लेता ये सब आगे की बात है। बहरहाल वर्तमान में तुर्की में जो महंगाई दर है वो काफ़ी ज़्यादा है, 80% के ऊपर, और अगले साल आम चुनाव भी होने वाले हैं। और ऐसे में कई लोगों का ये भी कहना है कि राष्ट्रपति एर्दोगान द्वारा जो घरेलू वहाँ पे जो नागरिक हैं, घरेलू प्रशंसक हैं, लोग हैं, उनको खुश करने के लिए इतने बड़े-बड़े कदम उठाए जा रहे हैं। वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ऐसा भी संभव है कि विश्व राजनीति में तुर्की के लिए कोई ग्रैंड विजन एर्दोगान साहब रखे हैं जिसको वो एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। आगे आर्टिकल में इस बात की तरफ ध्यान आकर्षित किया गया है कि एर्दोगान साहब को समझने के लिए सबसे बेहतर तरीका यही है कि जिस तरीके से जो तुर्की है उसकी जियो जो पोजीशन है ईस्टर्न कंट्रीज़ और वेस्टर्न कंट्रीज़ के बीच की जो पोजीशन आती है, राजनीति में भी एर्दोगान साहब चाहते हैं कि जब वैश्विक राजनीति की बात हो तो तुर्की सेंटर में आ जाए। और लेकिन जब ईस्ट वेस्ट की बात आती है, जिस डिवाइड का फ़ायदा लेके ये राजनीति के केंद्र में आते हैं, पर दूसरी बात ये भी है कि जब कमिटमेंट की बात आती है तब पूरी तरीके से तुर्की का कमिटमेंट किसी भी साइड के प्रति बहुत ज़्यादा नहीं दिखता है। तुर्की के हित जहाँ पर दिखते हैं वो उस हिसाब से कार्य करता है। अब एक तरफ रशिया और ईरान से तुर्की की नज़दीकी तो काफ़ी देखने को मिलती है, पर यह भी बात है कि जब तुर्की के अपने हित की बात आते हैं तब तुर्की को दोनों ही देशों से दूरी बनाने में बिल्कुल समय नहीं लगता है। इन सब के अलावा आगे इस बात पर भी ध्यान दिया जा रहा है कि जिस तरीके से सीरिया और इराक के जो कुर्द हैं उनके खिलाफ तुर्की द्वारा टफ मिलिट्री एक्शन लिया जाता है, बल्कि दूसरी तरफ जो बगदाद है और कुर्दिस्तान की जो क्षेत्रीय सरकार है अरबिल में, वहाँ पर जो जो कुर्द हैं उनके साथ बेहतर संबंध बनाने का प्रयास किया जाता है। तात्पर्य यह है कि राजनीतिक शतरंज के दांव पेज में जिस तरीके से तुर्की को अपने हित में जहाँ पे कार लगता है कि कुर्द का विरोध करना है वहाँ पर विरोध हो रहा है, जहाँ पर कुर्दों का समर्थन करना है वहाँ पर समर्थन हो रहा है। तो धार्मिक से ज़्यादा मामला राजनीतिक की तरफ मुड़ता हुआ दिखता है। इसके अलावा आगे ये भी बात कही जा रही है कि जिस तरीके से कॉकेशस और बाल्कन में भी ऐसी चीज़ों को देखने को मिलता है, विशेष तौर पर उदाहरण के तौर पर जब अजरबैजान और अर्मेनिया का जो अभी रिसेंटली विवाद हुआ था, तो तुर्की द्वारा जो अजरबैजान है उसका समर्थन किया गया, जबकि रशिया द्वारा अर्मेनिया का समर्थन किया जाता है। एक तरफ तुर्की अजरबैजान का तो समर्थन करता है, किंतु दूसरी तरफ तुर्की रशिया के साथ मिलकर जब शांति समझौता है उसको स्थापित करने में अपना योगदान देता है, जिससे कि रशिया के साथ भी उसके संबंध न बिगड़े और बाद में अर्मेनिया के भी साथ वो अलग से अपने संबंधों को बेहतर करने का प्रयास करता है। इस तरीके से इस बात को कहा जा सकता है कि जो एर्दोगान साहब हैं वो जिस प्रकार से तुर्की की पोजीशन है जियोपॉलिटिकल, और उस पोजीशन को जो कि पूर्व और पश्चिमी देशों का मध्य पोजीशन के रूप में देखा जा सकता है और साथ साथ में जो ओटोमन एम्पायर की जो ग्लोरी थी उसको मिक्स करके ये आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे कि जो तुर्की है वो विश्व राजनीति के केंद्र में आ जाए, नहीं सिर्फ तुर्की का बल्कि एर्दोगान साहब का भी कद काफी ऊपर उठ जाए। आज के हिंदू के आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।